चीनी के बालू में मिस्रित हो जाने पर बालू से फुटा कर उसे निकाला अत्यंत कठीन है किन्तू छोटी चीटी बहुत सुलबता से निकाल लेती है सब द्रिश्यों को अपने पेट में घुसा कर नींद को छोड़ कर योगी सो जाता है अर्थात सारे ब्रह्मान्ड का द्रिश्यों वह अपने अंदर में रखते हुए देखता है हाथी फैली हुई सुरत तमाम सरीर में फैली हुई सुरत हाथी है सिम्टी हुई सुरत सफरी मचली और सुक्ष्म पिपील का है वह ब्रह्मान्डी चेतन धारा को पकड़ कर उपर को चल देगी यह योग के अंदर की बात है बालू जड़ है चीनी चेतन है अगर चीटी बनो अर्थात सिम्टाव हो तो जड़ छोड़ कर चेतन को गरहन करोगे तब क्या होगा योगी हो जाओगे जग्रत स्वप्न और सुसुक्ति को छोड़ कर उपर उठ जाओगे नींद को छोड़ कर अर्थात सुसुक्ति से उपर उठ कर बाहर संसार और सरीर से वह बेखवर है गोया निठाह नींद में सो गया है ऐसा भजन करने वाला ही प्रमात्म पद का प्रतक्ष सुख प्राप्त करता है वहद्वेत को अत्यंत कर त्यागने बाला होता है वहाँ सोक मो भै हर्च दिन रात तता देश काल कुछ भी नहीं है इस दसा में नहीं पहुँचने वाले का संसे निर्मूल होकर नस्ट नहीं होता है को स्वामी तुलसिदा जी महराज भी भक्ती साधन में अंदर में प्रवेश करने को ही आवस्यक बतलाते है इस प्रकार इनका विचार भी कबीर साहब और गुरु नानक साहब के भक्ती साधन के विचारों से पूर्न रूपेन मिल जाता है अंतर मुक हो अंतर में प्रवेश करने वाले का घुंगट पट खुलेगा इसमें संसे नहीं है क्या कबीर साहब क्या गुरु नानक साहब और क्या गुश्वामी तुलसी दास जी महराज सबका यही उपदेश है कि गुंगट का पट खोलो तो तुम को प्रभू मिलेंगे यही सब संतों का विचार है उनकी ओर से यही प्रसाद है इस प्रसाद को पावें केबल सुनने से पाना नहीं होता है इसके लिए युक्ति प्राप्त कर साधना करें तब पाना होगा तुलसी सहाब का तो कहना ही क्या है ये तो अपने प्रतेक सब्द से अंतर में प्रवेश कर भक्ति करने को बताता है कि ब्रहमान इस्थित निज चेतनात्मक गगन द्वारा गगन धारा को पिंड से निकल कर अर्थात पिंड के उपर उठकर देखो वा धारन करो ये कथित धारा परम पावनी गगन गंगा है अपने को यमना धारा वत इसमें मिला दो यह मिलन अस्थान प्रियाग का तिर्थ अस्थान है इस मिलन में गंगा धारा की ध्वनी आदी गुरु गती की खबर देती है संत लोगिसी मिलन अस्थान के तिर्वेनी तिर्थ में पवित्र स्नान करके सारे कर्म बंधनों को धोकर बहा देते हैं और तूल मूल अतूल स्वामी से मिल जाते हैं इस कर्म को करते हुए आप अपने को रामा नंदी, कबीर पंथी, नानक पंथी और दर्या पंथी आदी किसी पंथ का मानिये तो अवस ही आप उस पंथ के यथार्थ पंथिक हैं पंथी हैं परम सर्दे सद्गुरु बाबा देवी सहाब ने एक पत्र मुझे लिखा था पहले तुम दर्या पंथी थे, अब समुद्र पंथी हो गए उनके इस कृपा मैं बचन की यथार्थ था, मुझे प्रतक्स सी ग्यात हो रही है क्योंकि उनकी कृपा से संतों के परमानंद दायक, बचन समू के समूद्र में मैं अपने को पाता हूँ और सब संतों का एक ही पंथ उस परमानंद सिंदु में गुरु किरपा से मुझे दर्सित हो रहा है श्री गुरु महराज ने प्रतक्ष में अनेक पंथ से ग्यात होने योगबातों में एक ही पंथ का दृड़ता से बोध करा दिया है गुरु धन है गुरु धन है श्री सद्गुरु यह प्रवचन बाका जीला मंदार पहार पर श्री कृति नराइन सिंग द्वारा आयोजित दिनांक 31.1914 के रात्री काल के सत्संग में हुआ था बोलिये श्री सद्गुरु